जो इस समय उभर कर आ रही है वो ऑफ कोर्स Algo Trading हम सब जानते हैं और इसमें artificial intelligence की चर्चा भी खूब होने लगी है। कैपिटल मार्केट्स में आ, कैसे इस्तेमाल किया जा रहा है, AI कैसे कैपिटल मार्केट्स के ट्रेंड्स को आइडेंटिफाई कर रहा है और आगे बदल सकता है ओवरऑल Trading का एक्सपीरियंस और मैकेनिज्म, इस सब पर बात करने के लिए हमारे साथ UTRADE के फाउंडर और CEO कुणाल नंदवानी है। कुणाल, स्वागत है आपका CNBC Awaaz पर। ऑफ कोर्स AI लगभग हर सेक्टर में यूज हो रहा है। एल्गो एक नई चीज नहीं है, लेकिन एल्गो के साथ AI जोड़ना ये एक चीज आप लोग अटेम्प्ट भी कर रहे हैं। किस किस तरह के यूज केसेस उभर कर आए हैं और कितना रिस्पांस मिला है इसकी तरफ?
सो, देखिए, AI ने पिछले दो तीन साल में एक चीज़ प्रूव की है कि अब इंटेलिजेंस जो है वो मशीन से भी आ सकती है। अभी तक मशीन नहीं तो सिर्फ ऑटोमेशन के लिए यूज़ होती थी, पर जो हम इंसानों में इंटेलिजेंस है वो मशीन कॉपी कर पा रही है, उस लेवल की इंटेलिजेंस प्रोवाइड कर पा रही है। अगर हम पहले फाइनेंशियल मार्केट्स के लिए देखें, आप अगर एक सेक्टर कंज्यूमर कवर करते हैं या अभी बैंक्स, बैंकिंग इंडेक्स की बात हो रही है, तो बैंक का रिसर्च एनालिस्ट बैंकिंग ही कवर करेगा, दस बीस स्टॉक्स कवर करेगा, पचास करेगा। पर इमेजिन कीजिए अगर आप ये चीज़ artificial intelligence को सिखा पाएँ कि आप क्या देख रहे हैं, हम्म। आप रेगुलेशन देख रहे हैं, quarterly results देख रहे हैं, क्रेडिट रिस्क देख रहे हैं, कुछ चीज़ें देख रहे हैं, और अगर आप अपनी AI को ये चीज़ें सिखा पाएँ कि आप क्या डेटा से क्या प्रिडिक्ट करते हैं और AI आपके लिए अगले लेवल का काम करे। मान लीजिए आपको कंज्यूमर का स्टॉक कवर करना शुरू कर दे या फिर किसी फार्मा सेक्टर या कोई और सेक्टर कवर कर ले, तो AI आपकी इंटेलिजेंस को मल्टीप्लाई कर सकता है। मान लीजिए आपको junior research analyst virtually free में मिल गया जो आपके लिए सारे काम कर सकता है। उसको एक बार ही सिखाइए कि आप इंटेलिजेंस है क्या, आपने कैसे सोचा कि ये ट्रेड ऐसे कीजिए फेडरल बैंक में या एच बैंक में ऐसे कीजिए, कुछ आपका दिमाग कहीं चला। ये चीज़ें अगर आप एक चीज़ बोलते हैं AI में प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग, AI को आप से कम्युनिकेट कैसे करते हैं, जैसे आप और मैं बात कर रहे हैं, AI थोड़ी डिफरेंटली बात करती है। AI से चैट जीपीटी या क्लॉड एंथ्रोपिक का है, बहुत सारे AIs हैं, उनके साथ जब आप इंटरेक्ट करते हैं तो उससे आपको अब इंटेलिजेंट आंसर्स मिल रहे हैं जो ह्यूमन लाइक इंटेलिजेंस है, उससे आप अपना काम स्केल कर सकते हैं। अगर आज आप एक स्टॉक कर रहे हैं, आप सौ कवर कर लीजिए। आप फंड मैनेजर एक तरह की स्ट्रैटेजी या एक तरह की एलोकेशन करते हैं तो आप दस तरह की कर सकते हैं और इसमें आपकी वो हेल्प ही कर रहा है। AI becomes an agent for you, AI becomes your colleague in the future. तो ये AI का डेवलपमेंट है। Algo Trading में स्पेसिफिकली या Trading में, Trading में अगर आप कोई डेटा एनालाइज करना चाहते हैं कि मान लीजिए आज आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी है एग्जांपल के तौर पे, और मॉनेटरी पॉलिसी में आरबीआई की स्टेटमेंट्स के बाद क्या लाइकलीहुड है कि वो रेट कट करेंगे या नहीं, या रेट इंक्रीज करेंगे कि नहीं, ये पैटर्न एनालिसिस डेटा देखकर या ट्रेड्स का रोज़ का ऑप्शन फ्यूचर का डेटा, इतना सारा डेटा होता है, इतनी सारी Trading होती है, डेटा देखकर वो आपको इंटेलिजेंटली पैटर्न्स आइडेंटिफाई करके दे सकता है, स्ट्रैटेजीज में सजेशन दे सकता है कि आप इस तरह से स्ट्रैडल बनाइए, बॉक्स बटरफ्लाई कोई स्ट्रैटेजी से ट्रेड कीजिए, कुछ भी ट्रेड बनाइए, फ्यूचर ऑप्शन के कॉम्बिनेशन में कीजिए। तो ये सारी चीज़ें जो है AI आपको इंसान की जहाँ पर हमारी एक लिमिटेशन है, हम कितना सोच सकते हैं, हम कितना दिमाग लगा सकते हैं, मशीन आपको नेक्स्ट लेवल इंटेलिजेंस दे रही है। और ये इंटेलिजेंस डेमोक्रेटाइज हो गई है। सिर्फ बीस डॉलर अ मंथ पे एक चैट जीपीटी का लाइसेंस मिलता है और आपको वो सारे काम करके दे रही है। सो इससे आप अपना काम स्केल कर सकते हैं, ज़्यादा इंटेलिजेंटली काम कर सकते हैं, ज़्यादा इंटेलिजेंटली ग्रो और इवॉल्व कर सकते हैं यूजिंग दिस एआई।
हम्म हम्म हम्म। कुणाल, मैं बड़ा अच्छा लगा आपको सुन के इस पॉइंट पे। रिटेल के लिए एआई का मतलब क्या है? मान लीजिए जैसे मैं एक एक प्लेटफॉर्म पे ट्रेड करता हूँ, ट्रेड्स को एग्जीक्यूट करता हूँ, मेरे तक एआई कौन पहुंचाएगा, कैसे पहुंचाएगा, इसका इस, इस पे थोड़ी सी टिप्पणी करिए और मैं उसको कैसे यूटिलाइज कर पाऊंगा।
सो हम कोशिश कर रहे हैं हम पहुंचा पाएँ और भी प्लेटफॉर्म्स ब्रोकर्स पहुंचाएंगे आप तक। होगा क्या मैं बताता हूं आपको। मान लीजिए आप एक रिटेल निवेशक हैं, आप, आपके पास आज वो एक्सेस नहीं है जो फंड मैनेजर्स के पास है। आप प्रमोटर की हर कॉल पे नहीं है, आप इन्वेस्टर रिलेशंस उतना ट्रैक नहीं कर रहे, आपके पास बैलेंस शीट एनालिसिस की लेट्स से कैपेबिलिटी लिमिटेड है। As individual average retail investor की बात कर रहा हूँ मैं। तो एआई से आप सारा डेटा, डेटा तो अवेलेबल है, स्टॉक एक्सचेंजेस की फीड्स में आता है सारा, प्रमोटर इन्वेस्टर रिलेशन कॉल्स आते हैं, सारा डेटा होता है। अगर आप एआई को सारा डेटा फीड करें तो वो आपको पैटर्न्स आइडेंटिफाई करके बता सकता है कि देखिए इस प्रमोटर, ये प्रमोटर ने जब जब ये कहा है तो उनका quarterly रिजल्ट अच्छा आया है उसके बाद, या जब जब उनकी बैलेंस शीट में या अगर कोई कंज्यूमर कंपनी के लिए डिस्ट्रीब्यूशन में उनके नंबर्स बढ़े हैं तो उनका ऐसे ग्रोथ हुआ है। तो एआई आपको आपके और फंड मैनेजर के बीच का जो डिस्टेंस है इंटेलिजेंस का, नॉलेज का, ज्ञान का, बुद्धि का, वो सब ब्रिज करने वाला है। इफ़ एनीथिंग, मेरा ये व्यू है, पाँच दस साल दीजिए, हर रिटेल इन्वेस्टर एक फंड मैनेजर के बराबर की इंफॉर्मेशन ले सकेगा, इंटेलिजेंस रख पाएगा, क्योंकि एआई ये उसके लिए आसान कर देगा। तो ये आपके पास आज आप यूज़ कर सकते हैं, चैट जीपीटी में जाके आप एनालिसिस कर सकते हैं, ये सबके लिए ऑलरेडी अवेलेबल है।
कुणाल, हाँ हाँ कुणाल, पर बट बात तो यही है ना, और वो रोचक है कि अगर प्राइस के उस तरफ भी एआई है, प्राइस के इस तरफ भी एआई है। I mean in a normal trading जो जो चीज़ मेरे को ख़राब लग रही है वो आपको अच्छी लग रही है, तो एक प्राइस डिस्कवर होता है। बट जब दोनों तरफ एआई खड़ा होगा तो प्राइस डिस्कवरी कैसे होगी, है ना? ये भी तो चीज़ है ना।
सर देखिए एआई अभी हम्म, हम्म।
सारे बायर होंगे, सारे सेलर होंगे। मैं सिर्फ एक भविष्य की बात कर रहा हूँ, आप मेरी बात समझ होंगे, है ना?
नहीं नहीं, फेयर क्वेश्चन सर, बिल्कुल बिल्कुल सर। देखिए आज एआई आपको ना एनालिसिस बेटर करके दे रहा है, वो एनालिसिस करके दे रहा है जो शायद आज, आज आप एक रिटेल इन्वेस्टर की क्षमता नहीं है या टाइम नहीं है या एबिलिटी नहीं है।
हम्म हाँ।
आज आपको वो बेटर एनालिसिस दे रहा है। व्यू तो देखिए उसके बाद आपने ही लेना है आज की डेट में, जब तक आप एआई को डेलीगेट नहीं कर रहे कि आप ही मेरे बिहाफ पे ट्रेड कर दो और फिर एआई वर्सेस एआई कैसे चलेगा, वो एक बहुत ही पाँच दस पंद्रह बीस कोई डिस्टोपियन फ्यूचर का क्वेश्चन है।
That means Kunal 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 that means that means हमें एआई को अप टू एनालिसिस रखना चाहिए, एग्जीक्यूशन अभी भी ह्यूमन हैंड में होना चाहिए, ह्यूमन ब्रेन का होना चाहिए। आप ये मानते हैं ना?
फॉर नाउ यस, बिल्कुल बिल्कुल। आज ऐसा ही है, आज ये आपको सपोर्ट ही करेगा। आज आपका एआई एजेंट है, जैसे आपके लिए शायद कुछ रिसर्च एनालिस्ट आपकी हेल्प करते हैं आपका काम में, तो वैसे एआई भी आपके लिए एक रिसर्च एनालिस्ट है जो आपको बिल्कुल नेक्स्ट लेवल डेटा लाकर देगा, एनालिसिस पैटर्न सब करके देगा और बहुत ज़्यादा अनलिमिटेड डेटा पे कर सकता है।
मैं आपसे यही समझना चाहूँगी, Algo Trading और एआई में फिर कितना अंतर होगा, क्योंकि एल्गो भी एक सिस्टम जनरेटेड ट्रेड होता है, एआई कितना अलग कर पाएगा, क्योंकि उसे भी हम ट्रेन कर रहे हैं according to what we want and what our desired result should be.
So आज Algo Trading आपकी एग्जीक्यूशन में हेल्प कर रहा है। हम्म। आपने व्यू लिया, ये शेयर कम भाव पे खरीदो, ज़्यादा हो तो बेचो, एक सिंपल सी एल्गोरिदम है। आज आपको स्क्रीन के सामने ना बैठना पड़े, आप एल्गोरिदम को दे दो, वो अपने आप कर लेगा, उसमें कोई इमोशनल बायस नहीं है, स्केल कर देगा अपने आप, फास्ट कर देगा सब कुछ।
Correct.
एआई आपको उससे पहले वाला व्यू बनाने में, जैसे आज आपके दर्शक आपका चैनल देखकर एक व्यू बनाते हैं कि मेरे को एचडीएफसी बैंक या फेडरल बैंक का ट्रेड करना है, वो व्यू बनाने में आज इंटेलिजेंस आपकी तरफ से या आपके जो स्पीकर्स हैं उनकी तरफ से आ रही है। उस इंटेलिजेंस में एआई आपकी हेल्प कर रहा है, एआई आपकी हेल्प कर रहा है व्यू बनाने में, एग्जीक्यूशन एल्गो के थ्रू हो रही है। सो एल्गो और एआई इवेंचुअली मर्ज हो सकते हैं, एआई ड्रिवन हो सकती है, बट ह्यूमन इंटरवेंशन कितनी आपने रखनी है, नहीं रखनी, रेगुलेशन क्या करता है, एक्सेप्टेंस कितनी बढ़ती है, वो एक फ्यूचर का क्वेश्चन है। बट कुछ सालों में वो क्वेश्चन रेज होगा, इफ नॉट दिस ईयर। बहुत फास्ट चल रहा है, एक्सपोनेंशियली फास्ट चल रहा है, बट uh, अभी एआई आपकी एनालिसिस में हेल्प कर रहा है, व्यू मेकिंग में कर रहा है, एग्जीक्यूशन में एल्गोरिदम कर रहा है। अभी दोनों अलग है और बीच में इंसान आज बैठा है। कब तक होगा वो टाइम का, वो टाइम बताएगा।
जब तक बैठा है तब तक अच्छा है हम सब के लिए, वरना दिक्कत हो सकती है। बहुत बहुत शुक्रिया mister Nandwani and good luck to you. Interesting times ahead Viroop. Algo से एल्गो एल्गो से हम बस uh, वाकिफ हो ही रहे थे, अब एआई भी आ जाएगा।
पाँच सात साल और निकल जाए फिर कोई दिक्कत की बात नहीं है ना आशिता? <laughs> कुणाल, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया इस कार्यक्रम में आप शामिल हुए। बट यस, तकनीक का इस्तेमाल हो एक, एक up to certain extent analysis में, एग्जीक्यूशन में ह्यूमन माइंड अभी भी परसिस्ट करे तो प्राइस डिस्कवरी अच्छी होगी। प्रकाश सर कुछ बोलना चाहते हैं, हम, हम में सबसे वरिष्ठ वही हैं। प्रकाश सर कुछ कह रहे हैं क्या आप?
बिल्कुल, अभी हमारी, हमारा काम तो सेफ है, हम लोग आपसे मजाक करते हैं, एआई मजाक तो नहीं कर पाएगा ना।
नहीं, वो नहीं कर पाया। हम ये नहीं कह रहे कि एआई यहाँ पर बैठेगा गाबा जी, वो आपका कंप्यूटर, यू नेवर नो, आप एआई को ट्रेन कर लें कि बीच में आशीष की तरह आपसे कुछ पीजे भी मार ले,
करेगा सर, वो भी करेगा।
यस यस बिल्कुल
है ना। अच्छा, Rajesh Satpute is also very keenly watching, हमारे टेक्निकल जानकार है। राजेश जी, आप भी कोई सवाल पूछना चाहते हैं नंदवानी साहब से?
हाँ।
आ, देखिए मेरा सवाल तो एक आपने पूछ लिया कि एआई एंड अल्गो में क्या डिफरेंस है, और दूसरा एक सवाल ये था कि जो एआई की हम बात करते हैं या अल्गो की बात करते हैं, ये तो देखिए बहुत सारे चीजें होती है कि जो सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर में इनबिल्ट होती है, तो हम थोड़ी बहुत वहां पे कुछ प्रोग्रामिंग कर सकते हैं।
हम्म। जी।
तो basically I am from programming side, तो मुझे वो इंटरेस्ट आता रहता है। लेकिन जैसे कि एआई की बात है, तो एआई के लिए क्या हमें कुछ अलग सोचना पड़ता है या अलग सॉफ्टवेयर है, ऐसा कुछ होता है कि where we can also you know थोड़ा हम लोग भी हमारा थोड़ा सा लॉजिक यूज करें।
हाथ साफ कर ले।
या
हाँ, हाथ साफ करें।
श्योर। सो देखिए सर, इसमें ना मैं आपको दो बातें बताता हूँ। पहली तो एक आपने कोडिंग की बात की या सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की बात की, जो इंडिया में एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है आईटी सर्विसेज, जिसमें बहुत सारी कंपनीज दुनिया भर के लिए सॉफ्टवेयर प्रोग्राम बनाती हैं। अगर आप सिंप्लीफाई करें तो बेसिकली जो उनका क्लाइंट कोई उन्हें इंग्लिश में बोलता है कि मेरे लिए ऐसा सॉफ्टवेयर बना दो, वो एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जाके लिख देते हैं। एआई की वजह से ऑलरेडी ये सारा काम अब एआई कर सकती है, उसके लिए आपको इन आईटी सर्विसेज कंपनीज की ज़रूरत कम होती जाएगी। या फिर अगर एक आईटी सर्विसेज कंपनी एक प्रोजेक्ट, एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट पे दस लोग बिठाती थी, तो शायद अब एक, दो या तीन बिठाएंगे, क्योंकि बाकी सात का काम एआई कर सकती है। हमारी कॉन्वर्सेशनल लैंग्वेज ही, जिसमें हम, जिस भाषा में हम बात कर रहे हैं, अगर हम एआई से बात करें तो उसके पीछे प्रोग्राम वो अपने आप ही लिख देगी, हमें प्रोग्राम के बारे में सोचने की ज़रूरत भी नहीं है। तो प्रोग्रामिंग का काम जो है, ये सबसे पहला काम है जो आउटसोर्स एआई को हो रहा है, जिससे कि आईटी सर्विसेज या तो बहुत ज़्यादा स्केल करेंगी, क्योंकि वो अगर आज सौ प्रोजेक्ट करती है एक बड़ी कंपनी तो वो हज़ार कर सकती है with the help of AI, या फिर उनके पास इतने लोगों का काम नहीं होगा। तो ये तो एक हो गया प्रोग्रामिंग का सवाल जवाब कि प्रोग्रामिंग बहुत बड़ा इंपैक्ट है। प्रोग्रामिंग आज ऑलरेडी एआई करने लगी है। अगर आपने आ, कुछ यूएस की जो कुछ कंपनीज हैं, माइक्रोसॉफ्ट, गूगल वगैरह, इन सब ने जो बहुत ही अच्छे लेवल के प्रोग्राम बनाती हैं, सॉफ्टवेयर बनाती हैं, दुनिया भर यूज़ करता है उसको, उनमें वो up to fifty percent of jobs कह रहे हैं कि एआई से रिप्लेस हो सकती हैं। They have committed in the next few years. तो अगर वो कर सकते हैं तो हम सारे भी कर पाएंगे। आप अगर आज कोई प्रोग्राम बनाना चाहते हैं, सॉफ्टवेयर बनाना चाहते हैं, अगले पाँच दस साल में आपको इंजीनियरिंग करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सॉफ्टवेयर सीखने की ज़रूरत नहीं है, आप इंग्लिश में बोलिए, एआई अपने आप करेगा।
Okay.
That is one. Second, AI से आप इंटरेक्ट कैसे करते हैं? देखिए एआई ना बहुत हाईली लॉजिकल है। इंसान हम लोग फिर इमोशनल होके बात करते हैं, कुछ बात को किसी तरह से बोलते हैं। एआई से हमें एक, जिसको मैंने एक वर्ड यूज़ किया था, प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग। आप एआई से बात कैसे करें, प्रॉम्प्ट क्या दे रहे हैं, क्या लिख के दे रहे हैं, वो धीरे धीरे इंसान सीखेगा। बिकॉज एआई की इतनी वैल्यू है कि हमें सीखना ही पड़ेगा कि कैसे उससे बात करनी है।
करेक्ट।
तो आप एक, बट कोई रॉकेट साइंस नहीं है, आप बात कीजिए। चैट जीपीटी मैं सबको रेकमेंड करता हूँ, यूज़ कीजिए, या कोई भी एआई टूल यूज़ कीजिए, आपको धीरे धीरे उसकी वैल्यू दिखनी शुरू हो जाएगी। और इससे फ्यूचर में डेफिनेटली आपके बहुत सारे काम, इंक्लूडिंग सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग या बहुत सारी और चीज़ें, बहुत एफिशिएंट, फास्ट, चीपली और सुपर स्केल पे आप कर पाएंगे एआई को यूज़ करके।
ओके नंदवानी जी शुक्रिया। राजेश जी कोई और सवाल होंगे तो नंदवानी जी का नंबर मैं आपको भेज रही हूँ, आप one on one meeting fix कीजिए, सारे प्रॉब्लम्स जो भी डाउट्स है वो सॉल्व करवा लीजिएगा।
please प्लीज।
चलिए अब बहुत बहुत शुक्रिया।